प्रकृति के ख़जाने में अनमोल हीरे छिपे हुए हैं जो हमें प्रकृति ने दिए हैं। उन्हीं हीरों में से एक हीरा मैं आपके लिए आज सामने लेकर आया हूँ। यह है सहजन या मोरिंगा या डमेस्टिक का पौधा। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इसकी उपयोगिता पर। सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि यह इतना उपयोगी पौधा है कि इसके, इस पौधे का प्रत्येक भाग, वो चाहे इसकी पत्तियाँ हों, इसकी फलियाँ हों, फूल हों, छाल हो, सब कुछ मानव हेल्थ के लिए, मानव स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये इतना पौष्टिक पौधा है, इसके फल, इसकी फलियाँ, इसके फूल इतने ज़्यादा पौष्टिक हैं कि दक्षिण अफ्रीकी देशों में तो उन्होंने अपने नेशनल प्रोग्राम में से शामिल किया है कुपोषण दूर करने के लिए। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना फ़ायदेमंद है। इसकी पत्तियों में बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं, vitamin B twelve, V, vitamin C, vitamin A, बहुत सारे। तो आज हम बात करने वाले हैं कि आप इस पौधे से किस प्रकार फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो उसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पूरे भारत में जहां पर थोड़ी भी गर्मी और सर्दी पड़ती है, यानी उष्णकटिबंधीय जलवायु है, वहां पर इस पौधे को आप बड़ी आसानी से उगा सकते हैं और ये काफ़ी बड़े पौधे हो जाते हैं। ये देखिए मेरे पास कुछ पौधे लगे हुए हैं, मैंने दो वर्ष पहले इन्हें सीड से उगाया था। तो आप भी इन्हें उगा सकते हैं, गमलों में इन्हें लगाया जा सकता है। आ, इनकी जो फलियां होती हैं उनसे अचार सब्जी बनाई जाती है, पत्तियां हैं उनसे चाय या फिर आप जो है इसका काढ़ा बना के यूज़ कर सकते हैं। इसके जो फूल होते हैं वह भी बहुत सारे रोगों में आपके काम आते हैं। तो हम आपको सीधे सीधे इसे उपयोग करने की सलाह देंगे। जैसे अगर आपको खराश हुई है, गले में कफ है, सीने में कफ चिपका हुआ है, तो आप इसकी पत्तियों का काढ़ा बना के पीजिएगा। एक गिलास गर्म पानी में इसकी कुछ पत्तियां डालिए, बॉयल होने दीजिए, पानी को ढककर बॉयल करना है, ठंडा होने दीजिए। सुबह शाम आप लगभग डेढ़ सौ एम एल पत्तियों का रस जो है वो काढ़े के रूप में पी सकते हैं। अगर आपको साइट का हुआ हुआ है, पैरों में जकड़न, पैरों में दर्द या गठिया की प्रॉब्लम्स है, तो आप इसकी ताज़ी पत्तियों की चाय बिना शक्कर वाली, अगर मीठा पीना पसंद करते हैं तो उसमें शहद डाल सकते हैं। सुबह शाम खाली पेट चाय लीजिएगा, आपके कमर में दर्द या गठिया की जो प्रॉब्लम्स है उसमें आपको आराम मिल जाएगा। अगर आप सेक्सुअल रूप से कमज़ोर हैं, शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं, शादी होने के बाद आपके वैवाहिक जीवन परेशान है, तो फिर आप इस इसकी फलियों का अचार खाना शुरू कीजिएगा। वो सेक्सुअल पावर बढ़ाने के साथ साथ व्यक्ति में जो शुक्राणुओं की कमी होती है उसे दूर करता है, तो आप उस तरीके से भी काफ़ी हेल्दी हो जाएंगे। अगर आपके बच्चे कुपोषित हैं, उनका विकास सही तरीके से नहीं हो रहा है, तो इसकी फलियों का अचार या सब्जी सप्ताह में एक दो बार अपने खाने में शामिल कीजिएगा, आपको निश्चित ही जो है वो आपके जो परिवार में सुधार आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, मुख्य चीज़ ये है कि इसकी जो पत्तियां हैं इन्हें आप सलाद के रूप में भी खा सकते हैं, चबा चबा कर, चटनी के रूप में भी इन्हें प्रयोग किया जा सकता है, और चाय और जो मैंने आपको काढ़ा तो पहले ही बता दिया है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। कुछ लोग इसका जो लकड़ी होती है उससे जो अपने दांत भी साफ़ करते हैं, जैसे हम दातून करते हैं नीम या बबूल की, उस तरीके से भी। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं ये एक ऐसा पौधा है जो आपके घर में ज़रूर होना चाहिए। साउथ इंडिया में यानी दक्षिण भारत में तो ये पौधा इतना फेमस है कि वहाँ घर घर में ये पौधा पाया जा पाया जाता है और सांभर का ये मुख्य भाग है। अगर ये नहीं होगा तो सांभर नहीं बनेगा और सांभर नहीं बनेगा तो दक्षिण भारत में भोजन की जो क्वालिटी है वो पूरी नहीं होगी। तो बस इतना ही कहूँगा कि हर तरीके से आप इसे प्रयोग करना शुरू कीजिए, चाय के रूप में, सब्जी के रूप में, अचार के रूप में, चटनी के रूप में या फिर काढ़े के रूप में, जैसे भी यह आपके शरीर के अंदर जा सके। ये जो सहजन है या मोरिंगा है ये आपके शरीर को स्वस्थ रखेगा, पौष्टिक रखेगा और रोगों से लड़ने की रोग प्रतिरोधक क्षमता को विकसित करेगा। तो इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद दोस्तों, फिर मुलाकात होगी किसी नए video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। video देखते रहिए और अगर video पसंद आए तो प्लीज़ इसे share कीजिएगा, जिससे यह जानकारी दूसरे लोगों के पास भी share हो सके। Thank you.